Good morning dear students. आज हम बात करेंगे aeolian process के बारे में। देखिए, aeolian process की यदि बात करी जाए तो ये प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस के द्वारा हवा जो है वो कुछ स्थलाकृतियों का निर्माण करती है। और हवा की देखिए यदि हम बात करें तो दो टर्मिनोलॉजी की हम एक बार शुरू में ज़रूर बात करेंगे। पहले हम बात करते हैं एयर की। एयर की यदि बात करी जाए तो कहा जाता है कि it is the composition of gases, water vapours and solid particulates that surrounds us. हमारे चारों तरफ जो गैस, धूल कण और जलवाष्प का जो मिश्रण पाया जाता है उसको हम एयर का नाम देते हैं। और जब ये एयर जो है वो मूवमेंट में आ जाती है, गतिशील हो जाती है वायु दाब के प्रभाव में आने की वजह से, तो हम इसको wind का नाम देते हैं, यानी wind is the air in motion. और जब ये हवा चलना शुरू करती है तो जिस भी धरातल के ये संपर्क में आती है वहाँ पर फ्रिक्शन पैदा होता है और उस फ्रिक्शन की बदौलत, उस घर्षण जो पैदा होता है उसकी बदौलत हवा की जो फोर्स है उस फोर्स पे डिपेंड करता है कि वो कितनी फोर्स वहाँ पे है, तो वो जो मटेरियल है उस सरफेस का जिसके ऊपर से वो हवा, वो वायु जो है वो गतिशील है, वो उस सरफेस को वहाँ से रिमूव करना शुरू कर देती है, उन पार्टिकल्स को अपने साथ ले जाना शुरू कर देती है जो उसका इरोजनल प्रोसेस कहलाता है। उन पार्टिकल्स को अपने साथ लेकर चलती है, उसका ट्रांसपोर्टेशन कहलाता है। और जब कभी भी वायु की गति में अंतर आता है तो परिणाम स्वरूप उसकी जो कैरिंग कैपेसिटी है, उसकी जो लोड को लेके जाने की जो क्षमता है वो कम हो जाती है और वो अपने साथ जो उड़ाकर लेके आया गया जो मटेरियल है उसको डिपॉजिट कर देती है और परिणाम स्वरूप depositional landforms की डेवलपमेंट होती है। यानी हम बात करें एक ऐसी एरिया की जिस एरिया में हवा के द्वारा जो निर्मित स्थलाकृतियाँ हैं वो सबसे अधिक पाई जाती हैं और हवा के द्वारा जो स्थलाकृतियों के निर्माण की पूरी की पूरी प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को हम aeolian process के नाम से जानते हैं। और यदि हम पृथ्वी के धरातल की बात करें तो लगभग 50 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है, यानी one third of earth surface जो है वो ड्राई या फिर एरिड रीजन के अंतर्गत आता है। यानी ये वो क्षेत्र है जिस क्षेत्र में हवा का जो रोल है, उसका जो इम्पोर्टेंस है लैंडफॉर्म्स की डेवलपमेंट में, वो सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलती है। और अब एक एरिड रीजन की या एक ड्राई रीजन की यदि मैं बात करूं तो उसकी क्या विशेषताएं हो सकती हैं। सबसे पहले तो वहाँ पर जो रेनफॉल होती है वो सबसे कम होती है, क्योंकि जहाँ रेनफॉल ज़्यादा होती है वहाँ पे फ्लूवियल प्रोसेस डोमिनेट करता है। वहाँ पर रनिंग वाटर के द्वारा जो डेवलप की जाने वाला जो लैंडफॉर्म्स हैं वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसीलिए एरिड रीजन में रेनफॉल लो होती है और जिस एरिया में लो रेनफॉल होती है और वहीं पे जो है वो इवेपोरेशन का जो रेट है, जो वाष्पीकरण की दर है, वो भी अधिक पाई जाती है। दैनिक जो तापांतर है, डायर्नल रेंज जो है टेम्परेचर की, वो भी अधिक होती है। यानी दिन के समय में तापमान बहुत ज़्यादा होता है और रात के समय में तापमान जो है वो कम पाया जाता है।
और जो बरसात है उस वो रेट वेरिएबल होती है, यानी बरसात को हो सकता है कि बरसात हुए कई महीने बीत जाएं और हो सकता है कि बरसात लगातार दो तीन दिन तक भी जो है वो होती रहे। तो रेनफॉल की जो वेरिएबिलिटी है वो हाई होती है। और वेजिटेशन कवर देखिए, क्योंकि वाष्पीकरण की दर अधिक है, रेनफॉल कम होती है और वो भी बहुत ज़्यादा वेरिएबल है और डायनल रेंज अधिक है, तो ऐसी परिस्थिति में जो वनस्पति होती है वो वनस्पति का उगना उस क्षेत्र में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और इसीलिए वेजिटेशन कवर जो है वो सबसे कम पाया जाता है। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट्स की यदि हम बात करें कि ये जो एरिडिटी होती है इसको हम परिभाषित कैसे करें। ऐसे तो बहुत सारे क्षेत्र जो है वो पाए जाते हैं जिन क्षेत्र में रेनफॉल बहुत कम होती है, इवेपोरेशन भी अधिक जो है वो देखने को मिलता है। अब जैसे हरियाणा की हम यदि बात करेंगे, उत्तर की या फिर जो पूर्वी क्षेत्र है, अब जो है अप्रैल के महीने में, मई के महीने में और जून के एंड तक जो है यहाँ पर इवेपोरेशन का रेट भी बहुत अधिक होता है, रेनफॉल भी बहुत कम होती है और डायनल रेंज भी जो है वो ज़्यादा हो जाता है। तो क्या हम इसको एरिड रीजन का नाम देंगे? देखिए, एरिड रीजन भी जो है वो तीन तरह के होते हैं। एक को हम सेमी एरिड रीजन कहते हैं, जहाँ पर ये एरिडिटी जो है वो एक लेवल तक कम पाई जाती है। फिर एरिड रीजन आता है जहाँ पर एरिडिटी का लेवल यानी प्रिसिपिटेशन और जो इवेपोरेशन है उसके बीच का जो डिफरेंस है और बढ़ जाता है। और एक हाइपर एरिड रीजन आता है जहाँ पर और भी अधिक जो है ये अंतर हमें देखने को मिलता है। और एरिडिटी यानी किसी भी क्षेत्र की जो शुष्कता है उसका यदि मापन करना हो तो शुष्कता सूचकांक जो बनता है एरिडिटी इंडेक्स, ये P divided by PET, इसमें P की यहाँ पर यदि हम बात करें तो P precipitation होता है और PET होता है पोटेंशियल इवेपोट्रांसपिरेशन, यानी उस क्षेत्र में जो तापमान पाया जाता है, ये ना तो इवेपोरेशन है ना ट्रांसपीरेशन है, इवेपोट्रांसपिरेशन है और वो भी पोटेंशियल इवेपोट्रांसपिरेशन, यानी उन पर्टिकुलर टेम्परेचर कंडीशंस में कितनी मात्रा में जो मॉइस्चर है वो इवेपोरेट हो सकता है उस एरिया से, वो उसका पोटेंशियल इवेपोट्रांसपिरेशन होता है। और उस क्षेत्र में होने वाली बरसात की मात्रा को यदि हम पोटेंशियल इवेपोट्रांसपिरेशन के रेट से डिवाइड कर देते हैं तो जो वैल्यू आती है वो वैल्यू हमारी एरिडिटी इंडेक्स की होती है। और इस वैल्यू को हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। यदि ये वैल्यू 0.20 से 0.50 के बीच में होती है, यानी बरसात जो हो रही है उसकी तुलना में जो वाष्पीकरण है, बरसात मान लीजिए 100 मिलीमीटर होती है और वाष्पीकरण यदि जो है वो 50 से लेके 80% होता है उस अमाउंट का, तो ऐसी स्थिति में उस एरिया को हम सेमी एरिड रीजन का नाम देते हैं।
और दूसरी तरफ यही अंतर यदि 0.05 से 20% यानी 80 से लेके और 95% तक जो है वो वाष्पीकरण की दर अधिक पाई जाती है बजाय कि बरसात के, तो वो ऐसा रीजन एरिड रीजन होता है। और यदि 95% से ऊपर यानी 0.05 से नीचे जो है, यहाँ पर जो इंडेक्स है, ये जो सिग्नल है वो थोड़ा सा उल्टा लग गया है, ये इस स्थिति में यहाँ पर कुछ ये सिंबल जो है वो यूज होगा, it is less than 0.05 यानी 95% से अधिक जो वाष्पीकरण है बरसात की तुलना में वो पाया जाए तो ऐसे एरिया हाइपर एरिड रीजन होते हैं। जो हाइपर एरिड रीजन की यदि बात करी जाए तो ये वो क्षेत्र होते हैं जिन क्षेत्रों में जो वनस्पति है नाम मात्र की पाई जाती है और अब इसका जो शुष्कता जो का एरिया है, जो लेवल है ड्राइनेस का, वो सबसे अधिक जो है इस एरिया में पाया जाता है। हम जैसे हरियाणा के जो निवासी हैं वो सेमी एरिड जो सेमी एरिड रीजन है उस एरिड रीजन में निवास करते हैं। केवल यदि हम अपने नॉर्दर्न पार्ट को जो शिवालिक रेंज का एरिया है उसको एक्सक्लूड कर दें तो हरियाणा का अधिकांश हिस्सा जो है वो सेमी एरिड रीजन के अंतर्गत क्लासीफाई किया जाता है। और फिर यदि देखिए हम कुछ डेजर्ट्स की और उनकी लोकेशंस की बात करें, देखिए डेजर्ट क्या होता है। डेजर्ट वो क्षेत्र होता है जो एरिड रीजन की हमने बात करी थी, जिस रीजन में रेनफॉल कम होती है उस रीजन में इवेपोरेशन अधिक होता है, डायनल रेंज अधिक पाई जाती है, उस क्षेत्र में जो वेरिएबिलिटी है रेनफॉल की वो अधिक होती है और वेजिटेशन कम पाया जाता है। ऐसे एरिड रीजन को हम डेजर्ट्स के नाम से जो है वो पुकारते हैं। और ये जो डेजर्ट्स हैं यदि इनके संदर्भ में मैं बात करूं तो तापमान के आधार पर यदि इनको लेके चला जाए तो दो तरह के जो डेजर्ट्स हैं, जो मरुस्थल हैं वो पाए जाते हैं। एक गर्म मरुस्थल होते हैं, एक ठंडे मरुस्थल होते हैं, यानी कोल्ड डेजर्ट्स और हॉट डेजर्ट्स। यहाँ पर देखिए सहारा की बात करते हैं, ये एक डेजर्ट है, कहाँ पाया जाता है। और उसके बाद बात करी जाए अटाकामा की तो ये कोल्ड डेजर्ट है। और गोबी का डेजर्ट की बात करें, हम थार की बात करें, सोनराम की बात करें, ग्रेट विक्टोरिया की, आर्कटिक की, अरेबियन की, कालाहारी, पेटागोनिया, अंटार्कटिका, चिहुआन, काराकोम की बात करें, मोजेवे की, नामीब की बात करें, दस्ते कावीर, दस्ते लूट की बात करें तो यहाँ पर आपको जो लाल रंग से जिन डेजर्ट्स के नाम दिए गए हैं वो हॉट डेजर्ट्स हैं और ब्लू कलर से जो आपको डेजर्ट्स के नाम यहाँ लिखे गए हैं वो कोल्ड डेजर्ट्स हैं। अब सहारा की यदि हम बात करें, हॉट डेजर्ट है, कहाँ पाया जाता है? नॉर्थ अमेरिका, जो वेस्ट अफ्रीका का जो एरिया है वहाँ पाया जाता है। अटाकामा कोल्ड डेजर्ट है, साउथ अमेरिका जो पेरू और चिली का जो तट है वहाँ पर पाया जाता है। गोबी का जो डेजर्ट है कोल्ड डेजर्ट है, सेंट्रल एशिया, ईस्ट एशिया में चाइना और मंगोलिया का जो एरिया है वहाँ पाया जाता है। थार जो है ये हॉट डेजर्ट्स है, इंडिया का ये डेजर्ट है जो राजस्थान का एरिया है हमारा, वहाँ पर ये डेजर्ट पाया जाता है। सोनोराम की बात करें तो ये सेंट्रल अमेरिका और मैक्सिको, इन दो देशों में इसका क्षेत्र जो है वो विस्तृत है। ग्रेट विक्टोरिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ये भी हॉट डेजर्ट है। आर्कटिक डेजर्ट ये नॉर्थ पोल का एरिया है जो कोल्ड डेजर्ट है। और अरेबियन डेजर्ट की यदि हम बात करें तो ये भी एशिया का पार्ट है, एशिया के पश्चिमी भाग में पाया जाता है, जहाँ पर संयुक्त राज्य जो यूएई है और ये देश जो सऊदी अरेबिया देश पाए जाते हैं, ये अरेबियन डेजर्ट हॉट डेजर्ट है। कालाहारी डेजर्ट अफ्रीका का डेजर्ट है, अफ्रीका के दक्षिणी भाग में पाया जाता है और ये भी एक हॉट डेजर्ट है। पेटागोनिया की बात यदि हम करें तो ये साउथ अमेरिका में पाया जाता है, अर्जेंटीना और चिली के एरिया में जो है ये विस्तृत है। जो अटाकामा था वो भी कोल्ड डेजर्ट था, वो पेरू चिली के एरिया में है। और फिर चिली का एरिया जो अर्जेंटीना के साथ लगता है वहाँ पर जो डेजर्ट है कोल्ड डेजर्ट, वो पेटागोनिया का डेजर्ट है। फिर अंटार्कटिका जो हमारा साउथ पोल है, अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है ये भी एक कोल्ड डेजर्ट है। चियाहुआन की बात करी जाए ये सेंट्रल अमेरिका और मैक्सिको में इसका एरिया विस्तृत है। काराकुम ये तुर्कमेनिस्तान में जो है ये डेजर्ट पाया जाता है। मोजावे यूएसए में पाया जाता है। नामीब की बात करें, सेंट्रल अफ्रीका नामीबिया जो देश है वहाँ पर ये डेजर्ट पाया जाता है। और फिर दस्ते कावीर की बात करें तो ईरान का जो डेजर्ट है, दस्ते लूट की बात करें ये इराक का डेजर्ट है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कोल्ड और हॉट डेजर्ट एरियाज हैं जो अर्थ सरफेस पे हमारे ऑब्जर्व किए जाते हैं। अब यदि देखिए इनकी बात करी जाए तो अफ्रीका और एशिया ये जो दो महाद्वीप हैं, ये दो महाद्वीप संसार के लगभग दो तिहाई जो डेजर्टिक एरिया है वो इनमें पाया जाता है। और सहारा जो नॉर्थ अफ्रीका में पाया जाता है ये संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है। यदि क्षेत्रफल की बात करी जाए तो अफ्रीका में सहारा डेजर्ट सबसे बड़ा है। यदि हम अटाकामा की बात करें जो साउथ अमेरिका में पेरू और चिली की कोस्ट पे जो पाया जाता है उस एरिया में वो ये डेजर्ट जो है ये कोल्ड डेजर्ट है हालांकि, लेकिन संसार का सबसे शुष्क मरुस्थल जो है वो अटाकामा का डेजर्ट है। ड्राइएस्ट डेजर्ट जिसको हाइपर एरिड कंडीशन की हम बात करते हैं वो यहाँ एग्जिस्ट करती हैं। और फिर लीबियन यानी लीबिया का जो डेजर्ट है उसकी यदि बात करी जाए तो ये गर्म मरुस्थलों में सबसे जो ड्राई डेजर्ट है वो लीबिया का पाया जाता है, लेकिन गर्म और ठंडे दोनों को मिला दे तो ड्राइएस्ट जो डेजर्ट है वो अटाकामा का डेजर्ट पाया जाता है। और अधिकांश ये जो डेजर्ट्स हैं ये 15 डिग्री से 35 डिग्री उत्तर और दक्षिणी अक्षांश के मध्य जो है इनका क्षेत्र विस्तृत है। और कमाल की बात यह है कि ट्रॉपिक्स के एरिया में ये पाए जाते हैं, जो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है उस एरिया में जो है ये डेजर्ट पाए जाते हैं। अगर हम अर्थ सरफेस को कुछ इस प्रकार से लें तो ये जो हमारे ट्रॉपिक्स जो डेवलप होते हैं इन एरिया में ये पाया जाता है। और जितने भी हमारे जो महाद्वीप हैं उन महाद्वीपों का जो वेस्टर्न पार्ट है उस वेस्टर्न पार्ट के ऊपर जो है इन डेजर्ट्स का सबसे ज़्यादा एक्सटेंशन देखने को मिलता है।
इसका सबसे बड़े कारण की भी यदि हम बात करें तो 15 डिग्री से 35 डिग्री नॉर्थ के और साउथ के बीच का जो क्षेत्र है ये ट्रेड विंड्स के प्रभाव का एरिया है और ट्रेड विंड्स जो है पूर्व से पश्चिम प्रवाहित होती हैं और महाद्वीपों के जो पूर्वी किनारे हैं वो महासागरों के पश्चिमी किनारे हैं और महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे महासागरों के पूर्वी किनारे हैं। अब ये जो ट्रॉपिकल जो ट्रेड विंड्स जो हमारी हैं ये क्योंकि पूर्व से पश्चिम चलती हैं तो डेजर्ट जो हमारा ओशियनिक एरिया है, ओशियन का जो ईस्टर्न पार्ट है, उस ईस्टर्न पार्ट से ये पानी को ओशियनिक करंट के रूप में बहाते हुए पश्चिमी एरिया की तरफ लेकर जाती है और ईस्टर्न एरिया के ऊपर अपवेलिंग होती है कोल्ड वाटर की, और कोल्ड वाटर की अपवेलिंग होने के कारण वहाँ पर high pressure system anti cyclonic condition बनती हैं और ड्राई एरियाज डेवलप होते हैं और ये असल में महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे होते हैं। और यहाँ पर जो महासागरों का पश्चिमी किनारा है यहाँ पर ये गर्म पानी इकट्ठा होता है, तापमान बढ़ता है और तापमान बढ़ने के कारण वायु दाब कम हो जाता है, साइक्लोनिक कंडीशन डेवलप होती हैं और ये हमारे महाद्वीपों के पूर्वी किनारे हैं। तो इस एरिया में ये ऊपर उठती हुई जो हवाएं हैं साइक्लोनिक कंडीशंस में ये महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे के ऊपर सबसाइड करती हैं, नीचे बैठती हैं। और जैसा कि क्लाइमेटोलॉजी में हमने पढ़ा था कि जब हवा ऊपर से नीचे बैठती है तो उस स्थिति में वो जो हवा है वो ड्राई होती है और उसके तापमान में वृद्धि होती है और वो तापमान की वृद्धि क्योंकि यहाँ पर जो ईस्टर्न पार्ट है कॉन्टिनेंट ओशियंस का, वहाँ से पानी ऑलरेडी रिमूव होके जो कोल्ड वाटर की अपवेलिंग है तो वहाँ पर कोल्ड वाटर करंट्स पहले से हैं, तो high temperature high pressure conditions थी और नीचे बैठती हुई हवा और हाई प्रेशर कंडीशन यानी एंटी साइक्लोनिक कंडीशन को डेवलप करती है और परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में बरसात सबसे कम होती है और कम बरसात होने की वजह से यहाँ पर वेजिटेशन कम हो जाती है और वेजिटेशन और दूसरा ये ट्रॉपिकल एरिया होने के कारण यहाँ दिन में अधिक तापमान, रात में जो है वो कम तापमान हो जाता है, डायनल रेंज भी बढ़ जाती है। और यही एक कारण है कि जो हमारे अधिकांश जो मरुस्थल हैं वो हमारे महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे के ऊपर पाए जाते हैं। ये अटाकामा का डेजर्ट का यदि एक जो पिक्चर है आप देखें तो इससे हमें पता भी चलता है कि वेजिटेशन नाम की कोई चीज़ जो है वो दूर दूर तक इसके इवन पहाड़ी एरिया के ऊपर भी नहीं दिखाई दे रही है। तो जो हमने बात करी थी कि ये ड्राइएस्ट डेजर्ट है वर्ल्ड का, तो वो स्थिति को इस डायग्राम को देख के हम समझ सकते हैं। अब इन डेजर्ट्स के देखिए यदि क्लासिफिकेशन हम करें तो दो आधार होते हैं क्लासिफिकेशन के। पहला आधार है तापमान। हमने पहले ही बात करी थी कि तापमान जहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है हॉट डेजर्ट्स हैं और जहाँ कम पाया जाता है वो कोल्ड डेजर्ट्स हैं। और आर्कटिक की बात करी, अंटार्कटिका की बात करी, पेटागोनिया की बात करी, अटाकामा की बात करी, गोबी के डेजर्ट की बात करी, तो ये सारे के सारे कोल्ड डेजर्ट्स हैं। और बाकी चाहे सहारा की बात करें, अरेबियन की बात करें, कालाहारी की बात करें, थार की बात करें, मोजेवे की बात करें, सोनाराम की बात करें, दस्ते लूट, दस्ते कावीर, जिसकी भी बात करें, ये सारे के सारे हमारे हॉट डेजर्ट्स हैं।
और सैंड के कंटेंट के आधार पर भी, यानी रेत जो है वो कितनी मात्रा में इन मरुस्थलों में पाया जाता है, इस आधार पर भी इन मरुस्थलों को हम तीन श्रेणियों में बांट सकते हैं। एक अर्ग, दूसरा रेग और तीसरा हमादा। यानी सैंड का जो कंटेंट है उसके आधार पर तीन टाइप के जो मरुस्थल हैं वो कहे जाते हैं। पहला यदि हम अर्ग की बात करें तो ये सही मायने में रेत का मरुस्थल होता है और इसे ओशियन ऑफ सैंड के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। अरेबियन डेजर्ट है, सहारा का डेजर्ट है, ये सैंडी डेजर्ट्स हैं और अर्ग इनको जो है वो कहा जाता है। यानी रेत जो है वो चारों तरफ आपको इस क्षेत्र में दिखाई देता ही देता है। और ये अभी डायग्राम जो है यदि आप देखें तो अर्ग का एक एग्जाम्पल है डेथ वैली कैलिफोर्निया का। फिर यदि रेग की बात करी जाए तो रेग वो स्थिति होती है जिस स्थिति में वहाँ पर उस मरुस्थल में बहने वाली जो हवा है वो हवा अधिकांश जो रेत है उसको अपने साथ उड़ा ले जाती है और नीचे जो कोबल्स हैं, पेबल्स हैं वो पाए जाते हैं, वो अब सरफेस पे अपीयर होना शुरू हो जाते हैं और बीच में कहीं कहीं पर जो रेत है वो भी दिखाई देता है, लेकिन वहाँ पर जो सरफेस है वो सरफेस का मैक्सिमम एरिया इन कोबल्स के, बोल्डर्स के, पेबल्स के द्वारा जो है वो ढका होता है। तो ऐसा जो मरुस्थल होता है उस मरुस्थल को हम नाम देते हैं रेग का। और ये अगर पिक्चर जो है आप देखें तो ये आपको कहीं कहीं पे रेत भी दिखाई दे रहा है, लेकिन जो अधिकांश जो एरिया है वो इन कोबल्स पेबल्स के द्वारा जो है वो कवर्ड है। तो ऐसा जो मरुस्थल पाया जाता है उस मरुस्थल को हम नाम देते हैं रेग का। और ये गीबर प्लेन है बेसिकली ऑस्ट्रेलिया का। और फिर तीसरा यदि हम हमादा की बात करें, यानी अब ये जो सैंड का कंटेंट है ये भी पूरी तरह से रिमूव हो गया है और उस मरुस्थल में केवल और केवल पहाड़ियाँ जो हैं वो हमें विजिबल होती है। तो ऐसे अवस्था में उस मरुस्थल को हम नाम देते हैं हमादा का। यहाँ रेत का जो कंटेंट है वो बिल्कुल ना के बराबर जो है वो पाया जाता है। और फिर एलियन टोपोग्राफी में देखिए यदि बात करें तो इरोजनल और डिपोजिशनल दो तरह के काम जो है हवा के द्वारा किए जाते हैं। और इसमें ट्रांसपोर्टेशन जो हवा का है, यानी work of wind की बात करें तो इरोजन करती है, यानी ये जो मटेरियल होता है, जो सैंड पार्टिकल्स हैं उनको अपने साथ उड़ा के ले जाती है, रिमूव कर देती है उस सरफेस से। उस मटेरियल को ये अपने साथ लंबी दूरी भी जो है वो तय करते हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन भी होता है और फिर इसका डिपोजिशन भी होता है। जब इसकी कैपेसिटी कम हो जाती है तो ये उस मटेरियल को डिपॉजिट कर देती है। इरोजन की यदि बात करें तो एक होता है इरोजन में डिफ्लेशन। डिफ्लेशन की यदि बात करी जाए तो हवा के अपने फोर्स की वजह से जो वो मटेरियल को रिमूव करती है अर्थ सरफेस से, उस प्रक्रिया को, उस प्रोसेस को हम डिफ्लेशन कहते हैं। और कई सारे डिप्रेशंस जो है इस डिफ्लेशन एक्टिविटी की वजह से क्रिएट भी हो जाते हैं। दूसरा एब्रेजन होता है, हवा के साथ बहुत सारा रेत आता है। कई बार आंधी तूफान हमारे इस क्षेत्र में भी आते हैं उत्तर भारत के मैदान में, तो उनमें यदि आप जो है कभी कभार फंसे हों तो आपने महसूस किया होगा कि बहुत सारा जो रेत है वो बहुत तेज़ गति के साथ आपकी बॉडी के साथ टकरा रहा होता है और ये जो रेत हवा के साथ उड़ के आता है, ये जो चट्टानें उसके रास्ते में आती हैं उन चट्टानों के ऊपर एब्रेजन इफेक्ट यानी कि जो पॉलिशिंग है, स्मूथनिंग जो रॉक्स का है, वो एक इफेक्ट जो है इसके द्वारा क्रिएट किया जाता है। इसके द्वारा स्क्रैचिंग जो है वो डेवलप हो जाती हैं। उन चट्टानों पे छः फीट की ऊंचाई तक जो है एब्रेजन का इफेक्ट देखने को मिलता है और पॉलिशिंग रॉक्स की ग्रूव्स, कई सारे डिप्रेशंस भी जो है उन चट्टानों में क्रिएट हो जाते हैं इस विंड एक्टिविटी की वजह से। और फिर यदि हम बात करें एट्रीशन की, तो एट्रीशन वो प्रोसेस होता है हवा के साथ उड़ के जाते हुए ये कण अपने आपस में भी जो है एक दूसरे के साथ टकराते हैं और टकराने के परिणाम स्वरूप इनके आकार में जो है वो कमी आती है। तो जो डिसइंटीग्रेशन होता है इनका रॉक पार्टिकल्स का विंड के साथ उड़ के जो जाते हैं उस प्रोसेस को हम एट्रीशन कहते हैं। यानी इरोजनल जो फीचर्स हैं वो तीन तरह से डेवलप होते हैं। डिफ्लेशन जो सैंड का रिमूवल है, एब्रेजन उस सैंड की वजह से जो एक सैंड पेपर रेगमार का जो काम हवा करती है, और एट्रीशन वो टुकड़े जो हैं वो रेत के पार्टिकल्स आपस में टकराकर टूटते भी रहते हैं और अंत में लोइस के रूप में कन्वर्ट जो है ये हो जाते हैं। ट्रांसपोर्टेशन की यदि मैं बात करूं तो सस्पेंशन, सस्पेंशन की देखिए यदि बात करी जाए, हम इसको जो है यहाँ पर सरफेस लेकर चलें तो बहुत सारा पार्टिकल होता है जो पार्टिकल इस तरीके से जो है वो सस्पेंडेड मोड में हवा के साथ मूव करता है। तो ऐसा पार्टिकल का जो साइज होता है 0.2 मिलीमीटर के डायमीटर से कम होता है, वो सस्पेंडेड मोड में चलता है। साल्टेशन की यदि बात करी जाए तो 0.2 मिलीमीटर से बड़ा पार्टिकल साइज होता है। और ट्रैक्शन की यदि बात करी जाए तो ये और लार्जर पार्टिकल होते हैं। यानी एक तो जो दोबारा से यदि इस डायग्राम को हम ड्रॉ करें, एक तो वो पार्टिकल्स है जो छः फीट की ऊंचाई तक हवा में ही जो है वो झूलते हुए चलते हैं। ये ट्रांसपोर्टेशन का जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को हम सस्पेंशन का नाम देते हैं। और फिर यदि हम जो है यहाँ पर बात करें साल्टेशन की, तो कुछ जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़ी सी ऊंचाई के साथ जंप करते हुए भी चलते हैं। यानी जिस तरीके से आपने हॉपिंग ऑफ ए फ्रॉग, मेंढक को कूदते हुए देखा है, तो कुछ इस प्रकार से जो पार्टिकल्स की मूवमेंट होती है, जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, उसको हम साल्टेशन का नाम देते हैं। और फिर कुछ पार्टिकल इतने भारी होते हैं कि वो सस्पेंडेड मोड में या जंप कर ही नहीं सकते हैं और हवा के साथ जो है वो सरफेस पे ही लुढ़कते हुए चलते हैं। तो ऐसे रोलिंग पोजीशन में जब ये पार्टिकल्स मूव करते हैं तो उस प्रोसेस को हम नाम देते हैं ट्रैक्शन का।
और सो इसको क्रीप भी कहा जाता है। और डिपोजिशन की बात करी जाए तो हवा की जब भार वहन करने की क्षमता कम हो जाती है तो वो अपने साथ उड़ाकर लेकर आए गए मटेरियल को वहाँ डिपॉजिट कर देती है और परिणाम स्वरूप वहाँ पर जो है वो depositional Landforms, जिनको हम बहुत पॉपुलरली sand dunes कहते हैं, उनका निर्माण उस क्षेत्र में जो है वो शुरू हो जाता है। Erosional Landforms में देखिए यदि हम बात करें, ये उस सैंड के रिमूवल की वजह से या एब्रेजन एक्टिविटी की वजह से ये लैंडफॉर्म्स जो हैं डेवलप होती हैं। और पहले यदि हम बात करें ब्लो आउट की, देखिए ब्लो आउट की यदि बात करी जाए तो हवा जब एक एरिया में चलना शुरू करती है और उस एरिया में कोई छोटा सा जो है सरफेस पे मान लीजिए एक डिप्रेशन उस एरिया में आ जाता है, तो ये हवा उस डिप्रेशन के थ्रू जो है वो मूव करना शुरू कर देती है और एक एडीज इफेक्ट जो है, एक भंवर की तरह जो है वो मोमेंट होती है और परिणाम स्वरूप ये जो डिप्रेशन है ये गहरा होता चला जाता है और उसको हम जो है ब्लो आउट का नाम देते हैं। और ब्लो आउट का जो एक बड़ा स्केल होता है, यानी एक लार्जर स्केल के ऊपर जब इस ब्लो आउट का आकार बहुत अधिक हो जाता है और इसकी गहराई भी जो है वो वाटर टेबल तक पहुंच जाती है, तो ऐसी स्थिति में उसको हम डिफ्लेशन होलो का नाम देते हैं। ये डिप्रेशन ही होता है जो इसके द्वारा क्रिएट किया जाता है, लेकिन ब्लो आउट में और डिफ्लेशन होलो में जो डिफरेंस है वो डिफरेंस है कि ब्लो आउट कम गहरा होता है और डिफ्लेशन होलो की जो डेप्थ है वो वाटर टेबल तक पाई जाती है। और इसी कारण जो है जो मरुस्थलीय क्षेत्र में ओएसिस की जो डेवलपमेंट होती है और या स्वैम्प्स की जो डेवलपमेंट होती है उसके पीछे का कारण ये डिफ्लेशन होलो होते हैं। और फायम डिप्रेशन इजिप्ट की यदि हम बात करें तो ये समुद्र तल से भी 40 मीटर गहरा पाया जाता है। और विंड इरोजन की देखिए यदि हम बात करें तो ग्लेशियर की बात करें, चाहे फुल रनिंग वाटर की बात करें, जिसकी भी बात करें, इनमें से जो हवा है उस हवा में के द्वारा जो निर्मित स्थलाकृतियाँ हैं उनमें एक डिफरेंस जो पाया जाता है मेन, वो डिफरेंस है कि हवा जो इरोजन करती है, क्योंकि इसका जो बेस लेवल होता है वो वाटर टेबल होता है। वाटर टेबल अगर 80 मीटर गहरा है तो ये 80 मीटर तक, समुद्र तल से 80 मीटर की गहराई तक इरोजन करती है, जबकि नदी के द्वारा किया जाने वाला इरोजन जो ग्लोबल बेस लेवल है यानी सी लेवल है वहीं तक सीमित होता है। और ये देखिए अगर ब्लो आउट की हम यहाँ पर बात करें तो ये हवा की यदि इस डायरेक्शन में हम हवा को बहते हुए माने तो इस एरिया में ये जो एडीज फॉर्मेशन जो है वो हवा की वजह से, मोमेंट की वजह से डेवलप हुई थी, उस वजह से ये एक डिप्रेशन जो है क्रिएट हो गया है जिसको हम ब्लो आउट का नाम देते हैं। विस्कॉन्सिन के एरिया का है और ये डिफ्लेशन होलो है। और इस डिफ्लेशन होलो में यदि आप देखेंगे तो वाटर टेबल जो है वो आपको क्लियरली दिखाई दे रही है, यानी इसका जो डिप्रेशन जो क्रिएट हुआ है, जो डिफ्लेशन हुआ है वो अप टू वाटर टेबल है और इसका साइज भी जो है वो ब्लो आउट के कंपैरिजन में बड़ा पाया जाता है और इसी कारण इसको जो है हम डिफ्लेशन होलो का नाम देते हैं।
फिर यदि हम बात करें दो चट्टाने हैं, ये दो तो डिफ्लेशनल लैंडफॉर्म्स हैं जो डिफ्लेशन की वजह से डेवलप होती हैं। फिर एब्रेजन की वजह से भी कई सारी स्थलाकृतियाँ जो हैं वो निर्मित होती हैं और दोनों का मिला जुला प्रभाव भी देखने को मिलता है। जैसे हम मशरूम रॉक की बात करें, जिसको गारा के नाम से भी जाना जाता है, इसको पेडेस्टल रॉक भी कहते हैं। मशरूम यदि आप जो है वो खाने के शौकीन भी हैं तो आपने घर पे देखा भी होगा कि मशरूम का जो नीचे का हिस्सा होता है वो नीचे का हिस्सा काफ़ी पतला होता है और ऊपर जो है वो हिस्सा काफ़ी चौड़ा होता है। और हवा के केस में हमने बात करी थी कि हवा जब चलती है तो छः फीट की ऊंचाई तक ही जो है वो एब्रेजन करने में हवा जो है वो सक्षम होती है। तो उस छः फीट की ऊंचाई तक उस चट्टान का जो हिस्सा होता है वो चट्टान का हिस्सा हवा के एब्रेजन इफेक्ट की वजह से लगातार इरोजन होता रहता है और लगातार वो नैरो डाउन होता रहता है और नीचे नीचे कटने की वजह से नीचे का जो पार्ट है वो काफ़ी नैरो हो जाता है और ऊपर का जो पार्ट है, क्योंकि हवा का प्रभाव ऊपर के क्षेत्र में नहीं होता है तो वो काफ़ी बड़ा जो है वो रह जाता है और एक छतरी की भांति या मशरूम की तरह जो है इसकी आकृति हो जाती है इस चट्टान की, और इसीलिए इस चट्टान को हम मशरूम रॉक के नाम से जानते हैं। और दूसरा जूजन की देखिए यदि हम बात करें तो यदि जो रॉक बेड है, यानी एक एरिया में जो डिपोजिशन पाया जाता है वो डिपोजिशन हॉरिजॉन्टली बेडेड है और एक सॉफ्ट रॉक है, एक हार्ड रॉक है, एक सॉफ्ट रॉक है, एक हार्ड रॉक है, तो हार्ड रॉक और सॉफ्ट रॉक के बीच का जो क्षेत्र है, ये सॉफ्ट रॉक्स जो हैं वो हवा के प्रेशर की वजह से लगातार रिमूव होती रहती हैं और ऊपर के एरिया की जो हार्ड रॉक्स हैं वो कुछ इस तरीके से रह जाती हैं जिनको हम जूजन के नाम से पुकारते हैं। और सॉफ्ट रॉक ये डिफरेंशियल इरोजन का जो है एक रिजल्ट होता है और परिणाम स्वरूप रिज एंड फेरो की तरह जो है एक स्थलाकृति विकसित हो जाती है। ये देखिए यदि मशरूम रॉक की आप हम जो है वो बात करें तो ये वो एरिया है जहाँ पर एब्रेजन जो इफेक्ट है एयर का डेवलप हुआ है और उस एब्रेजन इफेक्ट की वजह से इस चट्टान का जो निचला हिस्सा है, जो लगभग छः फीट की ऊंचाई तक का जो हिस्सा है वो पूरी तरह से इरोड हो जाता है और लगातार इस क्षेत्र में इरोजन होने की वजह से, हवा का डोमिनेंस होने की वजह से नीचे का हिस्सा नैरो हो जाता है और ऊपर का हिस्सा जो है वो बड़ा रह जाता है और परिणाम स्वरूप मशरूम की तरह जो है एक रॉक डेवलप होती है, जिस स्थलाकृति को हम मशरूम रॉक कहते हैं, गारा भी कहते हैं और इसी को हम पेडेस्टल रॉक के नाम से भी जानते हैं। और फिर देखिए यदि यारडांग की बात हम करें तो यारडांग और जूजन ये दो ऐसी स्थलाकृतियां हैं जिनके अंदर जो है वो हवा का एब्लेशन इफेक्ट और हवा डिफ्लेशन इफेक्ट और हवा का एब्रेजन जो है दोनों काम करते हैं। यदि वहाँ पर जो चट्टाने हैं उनके अंदर जो डिपोजिशन है, उनका जो बेडिंग स्ट्रक्चर है, यदि वो बेडिंग स्ट्रक्चर हॉरिजॉन्टल होता है तो जूजन क्रिएट होता है और अगर वर्टिकल पाया जाता है तो ये जो बीच का जो हार्ड रॉक या सॉफ्ट रॉक, सॉफ्ट रॉक का जो एरिया है ये रेत यहाँ से रिमूव हो जाता है मटेरियल, और परिणाम स्वरूप जो स्थलाकृति विकसित होती है उस स्थलाकृति को हम यारडांग कहते हैं। ये कोलुमनर जो रॉक्स होती हैं, एक कॉलम की भांति ये रॉक्स खड़ी दिखाई देती हैं और बीच का जो सॉफ्ट एरिया है, ये जैसे हम सॉफ्ट एरिया की बात करें ये पूरी तरह से रिमूव हो जाता है और ये चट्टान और ये चट्टान दोनों की दोनों जो है खड़ी रह जाती हैं और ऐसी स्थलाकृति को हम यारडांग कहते हैं। इंसलबर्ग की देखिए यदि बात करें तो ये हार्ड और रेजिस्टेंट रॉक्स होती हैं, स्पेशली ग्रेनाइट रॉक्स होती हैं और डोम शेप इनकी पाई जाती है और हवा के द्वारा जो प्लेन एरिया होता है उसमें ये खड़ी होती हैं, आइलैंड की भांति ये अपीयर होती हैं। इनको हम इंसलबर्ग कहते हैं। इंसलबर्ग के निर्माण में यदि मैं बात करूं तो हवा का इतना महत्वपूर्ण रोल नहीं होता है, ये बेसिकली एक केमिकल इरोजन का जो है वो परिणाम होता है। ग्रेनाइट की देखिए हम बात कर रहे हैं और हमने टाइप ऑफ रॉक का जो लेक्चर था उस लेक्चर में हमने पढ़ा था कि ग्रेनाइट जो है ये प्लूटोनिक रॉक है, पृथ्वी के अंदर इसका निर्माण होता है। तो पृथ्वी के अंदर यदि इस चट्टान का निर्माण हुआ है तो हवा का इसमें रोल नहीं है, लेकिन हवा के रोल की भी यहाँ पर देखिए यदि बात करें, ये हमारा सरफेस है और इस एरिया में ये डोम शेप जो ग्रेनाइट है वो डिपॉजिटेड है। केमिकल वेदरिंग की वजह से ये जो मटेरियल है इस एरिया का ये लगातार डीकम्पोज और डिसइंटीग्रेट होता रहता है और डिसइम्प-, डीकम्पोजिशन और डिसइंटीग्रेशन की वजह से ये लूज पार्टिकल्स डेवलप होते हैं और हवा जो है वो अपने डिफ्लेशन एक्टिविटी में इन लूज पार्टिकल्स को इस एरिया से रिमूव कर देती है और नीचे जो ग्रेनाइट की जो रॉक है वो फिर सरफेस पे अपीयर होती है और आइलैंड की भांति ये दिखाई देती है। ऐसी स्थलाकृति को हम इंसलबर्ग का नाम देते हैं। और ये हमारा जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल यदि आप देखें तो ये सॉरी यहाँ पर ये यारडांग नहीं है, ये जो एग्जाम्पल आपको दिखाई दे रहा है इसको यारडांग ना लें, ये ज्यूजन है, क्योंकि जो हॉरिजॉन्टल डिपोजिशन था इस एरिया में और ये वर्टिकल, ये अभी हॉरिजॉन्टल डिपोजिशन है, ये हार्ड रॉक थी, यहाँ पर सॉफ्ट रॉक थी और इन जॉइंट्स में से जो है बहती हुई हवा ने इस एरिया से जो सॉफ्ट रॉक थी उसको इरोड कर दिया और उसके इरोजन के परिणाम स्वरूप रिज और फेरो की तरह ये स्थलाकृति विकसित होती है, जिसको हम नाम देते हैं जूजन का। और ये यारडांग्स हैं, वर्टिकल कॉलम है और इन वर्टिकल कॉलम्स के बीच का देखिए, इनके बीच का, इसके बीच का, इसके बीच का, इनके बीच का, ये वाला जो सॉफ्ट रॉक का एरिया था वो पूरी तरह से हवा ने डिफ्लेशन एक्टिविटी में रिमूव कर दिया और परिणाम स्वरूप ये कोलुमनर रॉक्स जो है वो इस एरिया में अपीयर होती हैं और इन स्थलाकृतियों को हम यारडांग के नाम से जानते हैं। ये वाइट डेजर्ट है इजिप्ट का, जहाँ पर ये स्थलाकृति पाई जाती हैं।
और ये यदि हम बात करें, ये इंसलबर्ग है। देखिए डोम शेप का जो ग्रेनाइट का एरिया है और हवा ने पूरा का पूरा ये प्लेन डेवलप किया है और इस रिमूवल की वजह से, यानी ये जो मटेरियल था इस एरिया में, इसके ऊपर भी और इस एरिया तक इसका रिमूवल जो है वो हवा ने किया है और इसी कारण इस स्थलाकृति को जो है हम Aeolian Landform के अंतर्गत कवर करते हैं। लेकिन इसका निर्माण भले ही हवा ने ना किया हो, लेकिन इसका अपीयरेंस जो लैंड सरफेस पे है उसके पीछे जो जिम्मेवार कारक है वो हवा है, तो और इनको हम इंसलबर्ग का नाम देते हैं। फिर यदि बात करें डेमोइसिले की हम बात करें तो ये बहुत बड़े बड़े जो है पोल की भांति जो चट्टानें आपको डेजर्टिक एरिया में खड़ी हुई दिखाई देती हैं उनको हम डेमोइसिले का नाम देते हैं। इसका जो सराउंडिंग एरिया है वो लंबे समय तक हवा के प्रभाव की वजह से इरोड हो जाता है और उसके कारण ये पोल की भांति जो है ये रॉक्स इस एरिया में हमें खड़ी जो है वो दिखाई देती हैं और इनको हम डेमोइसिले का नाम देते हैं। मैसा और बुटे की यदि हम बात करें तो ये मैसा बेसिकली एक स्पेनिश वर्ड है जिसका मतलब जो है वो स्पेनिश में टेबल होता है। ये flat headed sharp edge plateau होता है, यानी एक प्लेटो है, पठारी भाग की तरह होता है, ऊपर का जो भाग है वो बिल्कुल समतल होता है और साथ जो किनारे हैं वो काफ़ी खड़े ढाल के होते हैं। हवा जो प्रवेश करती है इन ज्वाइंट्स में सॉफ्ट और हार्ड रॉक के, वो सॉफ्ट रॉक को रिमूव कर देती है और हार्ड रॉक का एक बड़ा सा एरिया टेबल की भांति यदि उस क्षेत्र में दिखाई देता है तो मैसा कहलाता है और बिगर साइज का होता है ये मैसा। और अगर इसका साइज जो है वो लगातार किसी भी कारणवश जो है किसी भी डेनुडेशनल प्रोसेस की वजह से रिड्यूस हो जाता है तो ऐसे छोटे आकार के जो मैसा होते हैं उनको हम बुटे के नाम से जानते हैं। ये देखिए यहाँ पर अगर इस डायग्राम में आप देखें तो ये रेजिस्टेंट रॉक है, ये जो है सॉफ्ट रॉक है, फिर रेजिस्टेंट रॉक है, सॉफ्ट रॉक है, यानी इस एरिया में ये सॉफ्ट रॉक थी, इस सॉफ्ट रॉक का पूरी तरह से हवा ने रिमूव कर दिया और ये जो रेजिस्टेंट रॉक थी ये एक फ्लैट हेड की भांति जो है आपको दिखाई दे रही है और टेबुलर फॉर्म जो है इसकी होने के कारण इस स्थलाकृति को हम मैसा का नाम देते हैं। देखिए यहाँ पर अगर आप देखें तो ये वाला क्षेत्र जो है वो मैसा है, ये मैसा है, ये जो पतले पतले छोटे छोटे जो कॉलम है इन कॉलम्स को हम बूटे का नाम देते हैं। ये उथा का जो डेजर्ट है यूएसए में जो पाया जाता है उस एरिया की ये इमेजरी है और यहाँ पर जो है एक डायग्राम के थ्रू भी और पिक्चर के थ्रू भी आप इनको देख सकते हैं। ये बड़ा आकार मैसा था, छोटा आकार बुटे कहलाया और फिर और छोटा हो गया तो ये पिनेकल्स के रूप में कहलाया। यानी ये वाला जो आप देख पा रहे हैं ये पिनेकल है, ये आप जो देख पा रहे हैं ये मैसा है और ये जो आप देख पा रहे हैं इसको हम बुटे का नाम देते हैं।
और फिर देखिए स्टोन लेटाइस की यदि हम बात करें तो कुछ जो पत्थर होते हैं वेदरिंग इफेक्ट की वजह से वो पत्थर जो है वो अपनी मूल चट्टानों से टूटकर अलग हो जाते हैं और इतने भारी होते हैं कि हवा उनको जो है वो अपने साथ उड़ाकर लेकर नहीं जा सकती, लेकिन हवा लगातार जब उनके सरफेस से टकराती है तो उसके टकराने के कारण उनके सरफेस के ऊपर जो है पत्थर के कुछ छिद्र उत्पन्न हो जाते हैं। यानी वो कई सारी अगर रॉक्स का कॉम्बिनेशन है तो कुछ ज्वाइंट्स के थ्रू जब हवा वहाँ टकराती है तो उन ज्वाइंट से मटेरियल रिमूव कर देती है और कई सारे जो पिट्स हैं, जो गड्ढे हैं, वो डेवलप हो जाते हैं उन पत्थरों के ऊपर। ऐसे पत्थरों को हम स्टोन लेटाइस का नाम देते हैं। और यही गड्ढे जो है वो अगर उस पत्थर के आर पार निकल जाते हैं तो जाली की भांति जो है वो दिखाई देता है और ऐसे पत्थरों को, उस स्थलाकृति को विंड विंडो कहा जाता है। और फिर जो है अगर ये जो छिद्र निर्मित हुए थे, इन छिद्र का आकार बढ़ता चला जाए तो ऊपर का जो भाग है वो ब्रिज की भांति दिखाई देता है, जिसको हम आर्क को जो है, जो आर्क रह जाती है उसको हम ब्रिज के नाम से पुकारते हैं। यानी आप जो है यदि कुछ इस तरीके से लेकर चलें कि एक एरिया में ऐसे पत्थर जो है वो गिरा हुआ है तो ये कुछ पिट्स जो हैं इस तरीके से डेवलप हो जाते हैं, उसके सरफेस पे स्टोन लेटाइस कहलाता है। ये पिट्स जो हैं यदि आर पार निकल जाते हैं तो वो विंड विंडो कहलाता है। और फिर यही पत्थर जो है इनका ये जो ज्वाइंट्स थे ये बढ़ते चले जाएं तो ये वाला जो एरिया है ये एक आर्क की भांति रह जाता है, जिसको हम ब्रिज का नाम देते हैं। और फिर वेंटीफैक्ट्स या ड्राई कैंटर्स की देखिए यदि बात करें तो ये वो पत्थर होते हैं जिन पत्थरों के तीन से ज़्यादा जो है, तीन या ज़्यादा जो है वो फेसिज पाए जाते हैं और इन फेसिज के ऊपर यदि वहाँ पर जो हवा है वो मल्टी डायरेक्शनल होती है तो हर एक फेस के ऊपर जो है एब्रेजन इफेक्ट वहाँ पर डेवलप होता है, पॉलिशिंग हो जाती है, उसका फेस जो है वो स्मूथ हो जाता है। और ऐसे स्मूथ फेस के जो पत्थर पाए जाते हैं पहाड़ी एरिया में, इसमें एलियन सरफेस के ऊपर डेजर्टिक एरिया में, उनको हम वेंटीफैक्ट्स या ड्राई कैंटर के नाम से जानते हैं। ये यदि आप जो है वो देखें तो ये जो एब्रेजन इफेक्ट है ये वो स्टाइरेशन या स्क्रैचेज जो है वो डेवलप हुए हैं हवा से। ये कुछ जो है अगर आप देखें तो ग्रूव्स जो हैं वो डेवलप कर रखे हैं हवा ने, तो इन पत्थरों को हम वेंटीफैक्ट्स का नाम देते हैं। ये ड्राई कैंटर अगर आप देखें एक फेस है, दो फेस है, तीन फेस है, हवा एक बार इस दिशा से चली, एक बार इस दिशा से चली, एक बार इस दिशा से चली और तीनों फेसिस के ऊपर जो है एब्रेजन इफेक्ट डेवलप हुआ और उसकी वजह से जो स्मूथनिंग आई तो उस स्मूथन जो स्टोन होता है उस स्टोन को हम ड्राई कैंटर या वेंटीफैक्ट के नाम से जानते हैं। तो ये वो स्थलाकृतियाँ हैं जो हवा के इरोजनल एक्टिविटी की वजह से डेवलप होती हैं। इसके अलावा कुछ डिपोजिशनल लैंडफॉर्म भी हैं, यानी अब वो बहती हुई हवा जो अपने साथ मटेरियल को कैरी कर रही थी, वो मटेरियल जब हवा की कैरिंग कैपेसिटी कम होती है, उसकी गति कम हो जाती है या उसके रास्ते में कोई हर्डल आ जाता है, तो वो उस मटेरियल को डिपॉजिट करना शुरू कर देती है और उस डिपोजिशन के परिणाम स्वरूप कुछ स्थलाकृतियाँ निर्मित होती हैं, जिन स्थलाकृतियों को हम डिपोजिशनल लैंडफॉर्म के नाम से जानते हैं। इसमें पहली जो स्थलाकृति है इसको रिपल कहा जाता है। ये सी वेव की तरह जो है वो डेजर्टिक एरिया में यदि आपको कभी जाने का मौका मिला हो तो आप जब उस डेजर्टिक एरिया में जाते हैं तो आप पाते हैं कि कुछ हल्की हल्की सी जो है वो वेव की भांति जो कुछ आकृतियाँ जो है उस रेत के ऊपर अपीयर हो रही होती हैं, दिखाई देती हैं। ऐसी उन आकृतियों को हम रिपल के नाम से जानते हैं। सैंड ड्यून की यदि बात करी जाए तो हवा के रास्ते में यदि कोई ऑब्स्टेकल आ जाता है तो हवा अपने रेत को अपने साथ लाए गए सेडिमेंट को वहाँ डिपॉजिट करना शुरू कर देती है और उस डिपोजिशन के परिणाम स्वरूप एक जो माउंड ऑफ सैंड होता है, माउंड ऑफ सैंड होता है, एक रेत का जो टीला है वो डेवलप होना शुरू हो जाता है और इसकी जो विंडवार्ड साइड होती है वो काफ़ी जेंटलर स्लोप होती है और जो लीवर्ड साइड है वो काफ़ी स्टीप पाई जाती है। यानी कुछ इस तरीके से जो है ये सैंड माउंड जो है वो डेवलप हो जाता है। कुछ इस तरीके से इसको लेके चलें, इसको आप जो है विंड डायरेक्शन माने तो ये स्थलाकृति विकसित होती है जिसको हम सैंड ड्यून कहते हैं। और दो से लेकर तीस मीटर तक की ऊंचाई, तीन से लेकर एक सौ पचास किलोमीटर तक की लंबाई जो है इन sand dunes की पाई जाती है। इन sand dunes पे सामान्य तौर पर जो वनस्पति होती है उसका अभाव पाया जाता है और इसी कारण ये जो है वो पाँच से लेकर तीस मीटर एक साल में अपनी जो पोजीशन है उसको शिफ्ट करते रहते हैं और इनको हम माइग्रेटिंग sand dunes के नाम से भी जानते हैं। और कई सारी जो कैटेगरीज हैं, क्लासेज हैं, उनमें इनको क्लासीफाई किया जा सकता है। जैसे इस डायग्राम में यदि आप देखें तो कुछ क्रेसेंट शेप्स में जो है वो ड्यून्स डेवलप हो रखे हैं और हवा की दिशा के विपरीत जो है ये क्रेसेंट डेवलप हुआ है, इनको बरखान कहा गया है। और दूसरे हवा की दिशा के बिल्कुल विपरीत जो है एक सैंड ड्यून की जो रिज है वो डेवलप हुई है जिसको ट्रांसवर्स ड्यून कहा गया है। ये वाला भी ट्रांसवर्स ड्यून है। और यदि जो है उस वो क्रेसेंट शेप उल्टी हो जाती है, यानी हवा की दिशा में इसके हॉर्न हो और जो क्रेसेंट शेप है वो लीवर्ड साइड में डेवलप होती है, ऐसे पैराबोलिक ड्यून कहलाते हैं। और यदि ये ड्यून का जो डेवलपमेंट है वो हवा की दिशा के साथ साथ होता है, यानी लॉन्गिट्यूडनल पोजीशन में होता है, तो लॉन्गिट्यूडनल ड्यून कहलाते हैं। और ये जो ड्यून्स हैं, चाहे ट्रांसवर्स ड्यून की बात करें, बरखान की बात करें, पैराबोलिक की बात करें, तो ये यूनिडायरेक्शनल विंड्स की वजह से डेवलप होते हैं, यानी उस क्षेत्र में हवा की जो दिशा है वो डोमिनेंटली एक रहती है। कभी कभार अगर बदलती भी है तो वो बहुत माइनर लेवल पे होती है, बहुत बड़े लेवल पे चेंज नहीं होता, लंबे समय तक नहीं होता। लेकिन अगर मल्टी डायरेक्शनल विंड जो है किसी एरिया में प्रवाहित होती है तो जो परिणाम स्वरूप जो सैंड ड्यून डेवलप होता है वो स्टार की भांति उसकी आकृति होती है। स्टार ड्यून्स उनको जो है नाम दिया जाता है। बरखान, ट्रांसवर्स ड्यून और सीप की देखिए पहले यदि हम बात करें तो हम बरखान की यदि बात करेंगे तो ये एक सैंड हिल जो है टर्की वर्ड है और टर्की वर्ड का जो मीनिंग आता है बरखान का, उसको सैंड हिल यानी रेत की एक पहाड़ी कहा जाता है। और ये परपेंडिकुलर होते हैं विंड डायरेक्शन के, हम देख भी चुके हैं। क्रेसेंट शेप इसकी पाई जाती है, एसिमेट्रिक ड्यून होते हैं और दो इनके जो है वो मुख्य हॉर्न कह लीजिए या विंग कह लीजिए वो विकसित होते हैं। इसकी जो कॉन्वेक्स साइड होती है ड्यून की वो विंड को फेस करती है और जो कॉन्केव साइड होती है वो लीवर्ड साइड में जो है वो पाया जाता है, जिस साइड में इसके हॉर्न्स डेवलप होते हैं। इन जो बालू के जो टिब्बे हैं इनकी जो ऊंचाई होती है वो कुछ मीटर से 25 मीटर तक ऊंचे होते हैं और इनकी लंबाई जो है वो कुछ मीटर से लेकर 400 मीटर तक जो है ऑब्जर्व करी गई है। और यदि सैंड की जो सप्लाई है वो डिक्रीज हो जाए, कम हो जाए, रेत की मात्रा हवा में कम पड़ जाती है तो ये अपनी क्रेसेंट शेप जो है उसको खोना शुरू कर देते हैं। और बहुत सारे अगर आइसोलेटेड ऐसे क्रेसेंट शेप ड्यून्स जो हैं वो पाए जाते हैं एक एरिया में तो उनको हम बरखानोइड्स के नाम से पुकारते हैं। ये देखिए यदि आप जो है वो देखेंगे तो ये विंड डायरेक्शन है और विंड डायरेक्शन में जैसे ही कोई ऑब्स्टेकल आया, हवा ने इस एरिया में रेत को डिपॉजिट करना शुरू कर दे कर दिया और एक जेंटलर स्लोप के साथ साथ हवा ऊपर उठती रही। लेकिन आगे जो स्टीप स्लोप था लीवर्ड साइड में, वहाँ पर जब ये हवा नीचे उतरना शुरू हुआ तो वहाँ पर एडीज़ की डेवलपमेंट हुई और इस एडीज़ की डेवलपमेंट के परिणाम स्वरूप जो है बीच के एरिया में जो है वो हवा ने सैंड को रिमूव करना शुरू कर दिया और बीच का एरिया गहरा होता चला गया और जो किनारे के भाग थे वो लंबे होते चले गए और परिणाम स्वरूप एक अर्धचंद्राकार आकृति में जो है एक ड्यून की डेवलपमेंट हुई। इसका जो विंडवर्ड साइड है वो काफ़ी जेंटलर होता है और इसके जो हॉर्न होते हैं वो लीवर्ड साइड में पाए जाते हैं। ऐसे क्रेसेंट शेप जो ड्यून होते हैं उन ड्यून्स को हम बरखान के नाम से जानते हैं और यदि ये बरखान एक एरिया में बहुत ज़्यादा पाए जाएं तो उस स्थिति में इनको बरखानोइड्स के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर भी जो है इस चित्र में यदि आप देखें तो ये बरखानोइड का एग्जाम्पल है। कई सारे बरखान्स जो हैं एक साथ डेवलप हो रखे हैं और यहाँ पर जो है ये बरखान आप जो है वो देखेंगे तो ये हमारा बरखान जो है वो डेवलप हुआ है, क्रेसेंट शेप ड्यून है। फिर यदि ट्रांसवर्स ड्यून की देखिए यदि हम बात करें तो ट्रांसवर्स ड्यून और बरखान दोनों के दोनों परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पाए जाते हैं विंड के, लेकिन वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन होने के बावजूद भी यानी ये चित्र में अगर ट्रांसवर्स ड्यून को हम पहले से देख लें तो ये एक रिज की शेप में होते हैं, यानी क्रेसेंट शेप नहीं होती है। रिज की शेप में यदि ये उसके परपेंडिकुलर डिपॉजिटेड पाए जाते हैं तो इनको हम ट्रांसवर्स ड्यून कहते हैं, क्योंकि ट्रांसवर्स पोजीशन होती है इनकी, ट्रांसवर्स डायरेक्शन में इनका डिपोजिशन जो है वो सैंड का पाया जाता है और विंड की जो डायरेक्शन होती है उसके ट्रांसवर्स होने के कारण ट्रांसवर्स ड्यून कहलाते हैं। यूनिडायरेक्शनल विंड के द्वारा डेवलप होते हैं। और दूसरे यदि हम बात करें कि लॉन्गिट्यूडनल ड्यून शीप, यानी जो हवा की दिशा है, यदि रेत का सारा का सारा डिपोजिशन उसी दिशा में पाया जाए तो उनको हम लॉन्गिट्यूडनल ड्यून कहते हैं। टर्की वर्ड है और टर्की में जो है सीफ इनको कहा जाता है और सीफ का मतलब तलवार होती है, यानी तलवार की भांति जो है वो लंबाकार यानी लॉन्गिट्यूडनल जो है ये सैंड का डिपोजिशन इस क्षेत्र में पाया जाता है। यूनिडायरेक्शनल विंड इसके लिए भी जो है वो ज़रूरी होती है और रेस्ट्रिक्टेड विंड सप्लाई होनी चाहिए, सैंड सप्लाई जो है वो बहुत अधिक नहीं होनी चाहिए, तब जाकर जो है ये सीफ की डेवलपमेंट होती है। और कई सारे जो जियोमॉर्फोलॉजिस्ट हैं उनका अपना व्यू भी है कि एक स्थिति में जब सैंड में की सप्लाई जो है हवा में कम हो जाए तो जो बरखान्स हैं उन बरखान का जो एक हॉर्न है वो हॉर्न जो है यानी हवा की दिशा में चेंज हो जाए तो हवा जो है एक हॉर्न को लंबा करना शुरू कर देती है और दूसरा हॉर्न उस एरिया से डिसअपियर हो जाता है। उसके परिणाम स्वरूप भी जो है इन सीफ या लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स की डेवलपमेंट होती है। और इनकी लंबाई की देखिए यदि बात करें ईरान में तो 50 किलोमीटर से कम से लेकर जो है 100 किलोमीटर से ज़्यादा लंबे भी जो हैं ये सीफ या जो लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स हैं ये पाए जाते हैं। ये हमारे ट्रांसवर्स ड्यून हैं। यानी अब ये देखिए ये जो ड्यून डेवलप हुए हैं इन ड्यून्स की डेवलप अब शेप जो है क्रेसेंट शेप नहीं है, बल्कि हवा की दिशा ये है और उस हवा की दिशा के परपेंडिकुलर ये डेवलप हुए हैं, ट्रांसवर्स पोजीशन में डेवलप हुए हैं और इसी कारण इन ड्यून्स को ट्रांसवर्स ड्यून के नाम से जाना जाता है। और ये भी एग्जाम्पल में जो है आप देख सकते हैं इन ड्यून्स की डेवलपमेंट है। और ये हमारे विंडवर्ड जो साइड है, विंडवर्ड साइड में स्मूथ स्मूथ जो है वो स्लोप होती है और लीवर्ड साइड में स्टीप स्लोप होती है और ये ट्रांसवर्स ड्यून है। फिर यदि हम लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स की बात करें तो ये रेस्ट्रिक्टेड विंड सप्लाई यानी रेत की जो सप्लाई है जब हवा में लिमिटेड होती है तो ऐसी परिस्थिति में जो है इन ड्यून्स की डेवलपमेंट होती है और ये हवा की बहती हुई हवा की दिशा के बिल्कुल पैरेलल होते हैं और इसी कारण इनको लॉन्गिट्यूडनल ड्यून कहा जाता है। एक रिज शेप में होते हैं कुछ इस तरीके से जो आप देख पा रहे हैं, तो इन सैंड्स की जो है वो डेवलपमेंट होती है और इनके बीच का ये जो रास्ता होता है चाहे ट्रांसवर्स ड्यून हो और चाहे सीप हो, इस ड्यून्स के इस रास्ते को हम कारवां के नाम से जानते हैं, क्योंकि बहुत सारा जो काफिले जो चलते हैं मरुस्थलीय भाग में, वो काफिले इसी रास्ते को फॉलो करते हैं और इसी कारण इसको कारवां के नाम से जाना जाता है। ये एक बहुत परफेक्ट पिक्चर जो है आप देख पा रहे हैं जो लॉन्गिट्यूडनल ड्यून को रिप्रेजेंट किए हुए है। इसके बाद देखिए फिर यदि हम स्टार ड्यून्स की बात करें तो स्टार ड्यून जो होते हैं, यानी अब मल्टी डायरेक्शनल विंड चलेगी, हवा की दिशा बार बार बदलती रहेगी और बार बार बदलने के कारण उस हवा, वो जो सैंड ड्यून डेवलप होगा उस सैंड ड्यून में कई सारी ऐसी रिजिज जो हैं वो डेवलप हो जाएंगी और जो सैंड का डिपोजिशन है वो उसके केंद्र भाग की तरफ जो है वो बढ़ता चला जाएगा। यानी कुछ इस तरीके से जो है वो स्टार की भांति, यानी इस सेंट्रल एरिया की तरफ जो है सारा का सारा सैंड ब्लो करता है, डिपॉजिट होता है और स्टार की भांति जो है इनकी आकृति विकसित हो जाती है और इसी कारण इन ड्यून्स को हम सैंड ड्यून के नाम से पुकारते हैं। और 400 मीटर के करीब जो है इनकी ऊंचाई ऑब्जर्व करी गई है। पैराबोलिक ड्यून की बात करें तो ये बिल्कुल बरखान का उल्टा होता है, यानी हवा की दिशा अगर ये है तो उस स्थिति में कुछ इस प्रकार के, यानी ये जो हॉर्न है वो हवा की दिशा में पाए जाते हैं और स्मूथ जो स्लोप होता है वो लीवर्ड साइड में पाया जाता है। ऐसे sand dunes को हम पैराबोलिक ड्यून के नाम से पुकारते हैं। और कारण क्या होता है कि यदि ये जो हॉर्न है, ये हॉर्न के ऊपर वेजिटेशन ग्रो कर जाती है तो ये हॉर्न फिक्स हो जाते हैं और फिक्स होने के परिणाम स्वरूप जो बीच का एरिया है डिफ्लेशन एक्टिविटी में हवा उस एरिया से सैंड को रिमूव करती रहती है और ये ड्यून माइग्रेट करता है और माइग्रेट करने के कारण इसकी क्रेसेंट शेप जो है वो डेवलप हो जाती है क्योंकि इसके हॉर्न फिक्स होते हैं और ऐसी अवस्था में इस ड्यून को हम पैराबोलिक ड्यून कहते हैं। ह्यूमिड टेम्परेट रीजन और ट्रॉपिकल कोस्टल जो ड्यून फील्ड्स हैं उस एरिया में ये काफ़ी पॉपुलरली जो है वो पाए जाते हैं। ये देखिए, अगर आप देखें तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पांच दिशाओं से हवा जो है इस क्षेत्र में चलती है और सेंट्रल भाग में जो सैंड है उसका डिपोजिशन लगातार बढ़ता रहता है और परिणाम स्वरूप इसकी जो आकृति है वो एक स्टार की भांति हो जाती है, जिस कारण इस ड्यून को हम स्टार ड्यून के नाम से जानते हैं। ये एक रियल पिक्चर भी जो है वो आप देख पा रहे हैं। ये स्टार ड्यून का जो है वो असली आपको जो है ये एक तस्वीर दिखाई दे रही है सेंट्रल भाग में, ये इसको हम स्टार ड्यून कहते हैं। और ये कई सारे स्टार ड्यून्स जो हैं आप देखिए, इस यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें, तो ये कई सारे स्टार ड्यून्स का जो एक ग्रुप है वो हमें दिखाई दे रहा है। और ये अगर हम जो है इसको, और ये पैराबोलिक ड्यून के केस में देखिए वेजिटेशन की वजह से जो हॉर्न है वो हॉर्न फिक्स हो जाते हैं, बीच के एरिया में डिफ्लेक्शन इफेक्ट डेवलप होता है और डिफ्लेक्शन के कारण हवा यहाँ से सैंड को रिमूव करती रहती है और ये ड्यून माइग्रेट करते हैं, बीच का हिस्सा माइग्रेट करता है और क्रेसेंट शेप आने के बाद इनको हम पैराबोलिक ड्यून के नाम से जानते हैं।
और कुछ ऑब्स्टेकल ड्यून्स भी होते हैं, हवा के रास्ते में कोई पहाड़ी आ जाती है तो पहाड़ी से टकराने के बाद हवा की गति कम होती है और रेत वो वहाँ पर डिपॉजिट करना शुरू कर देती है और विंडवर्ड साइड में जो रेत डिपॉजिट होता है उसकी वजह से जो ड्यून डेवलप होता है, ऐसे ड्यून को हम क्लाइंबिंग ड्यून के नाम से जानते हैं। और उस पहाड़ी को, जैसे मान लीजिए ये पहाड़ी है तो इस एरिया में जो सैंड डिपॉजिट होगा ये हमारा क्लाइंबिंग ड्यून होगा और ये हवा यहाँ से गुजरते हुए जब नीचे उतरते वक्त भी कुछ सैंड डेवलप करती है, इस ड्यून को हम फॉलिंग ड्यून के नाम से जानते हैं। इस पिक्चर में आप क्लियरली देख पा रहे हैं ये हमारा क्लाइंबिंग ड्यून का एग्जाम्पल है और ये फॉलिंग ड्यून का एग्जाम्पल है। इसके रास्ते में कोई ऑब्स्टेकल आया तो हवा ने रेत को डिपॉजिट किया और डिपॉजिशन की वजह से फॉलिंग ड्यून और क्लाइंबिंग ड्यून जो है वो दो डेवलप हो जाते हैं। और ये भी जो है ड्यून का माइग्रेशन, जैसा हमने बात करी थी कि ये जो है पाँच से लेकर पंद्रह मीटर एक साल में जो है इनकी जो, क्योंकि वेजिटेशन का अभाव होता है इस एरिया में और वेजिटेशन के अभाव के कारण विंड का जो डिफ्लेशन इफेक्ट होता है उसकी वजह से जो सैंड है वो लगातार आगे की तरफ खिसकता रहता है और ऐसे जो सैंड आगे की तरफ खिसकता रहता है और ऐसे जो शिफ्टिंग जो ड्यून्स होते हैं इनको हम माइग्रेटिंग ड्यून के नाम से भी जो है इनको पुकारते हैं। और फिर देखिए यदि हम लोइस की बात करें तो ये वो मटेरियल होता है जो सबसे फाइन पार्टिकल्स होते हैं विंड के, और ये जनरली में जो मटेरियल है इसका जो डिपोजिशन पाया जाता है वो डिपोजिशन सामान्य तौर पर जिस एरिया में Aeolian Landforms हैं उससे काफ़ी दूर के एरिया में देखने को मिलता है। कारण क्या होता है कि एट्रिशन की हमने बात करी थी कि वो जो सैंड पार्टिकल्स हैं जो सस्पेंडेड मोड में है हवा के, आपस में टकराते हैं और टकराने के कारण इनका साइज लगातार कम होता रहता है और एडीज जो है और टर्बुलेंस हवा में है, और जब इनका आकार बहुत छोटा हो जाता है और हवा के झोंके के साथ ये हवा के बहुत ऊंचे जो एटमॉस्फेयर की जो अपर हाइट है वहाँ पर पहुँच जाते हैं, यानी हमारे ट्रोपोस्फियर में काफ़ी ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं, और जब हवा बिल्कुल शांत हो जाती है तो शांत होने के बाद ये जो सैंड है वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है और ऐसा जो डिपॉजिटेड सैंड होता है उस सैंड को हम लोइस के नाम से पुकारते हैं। बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स इसमें अवेलेबल होते हैं, कोहेसिव होता है और जो रूट होती हैं पेड़ों की उनको बहुत अच्छी सपोर्ट देता है, पोरस होता है, पानी को सोखने की क्षमता होती है और कोई भी चट्टान जो है वो हार्ड रॉक्स इसमें नहीं पाई जाती। ये विस्कॉन्सिन एरिया में देखिए ये लोएस है जिसका डिपोजिशन आप देख पा रहे हैं और काफ़ी वनस्पति इस एरिया में विकसित हुई है। ये लोएस जो है वो यूएसए के एरिया में भी काफ़ी सारा जो है यहाँ पर अगर आप इस लाल रंग से जो देख पा रहे हैं ये लोएस का डिपोजिशन है जो 25 मीटर तक से ज़्यादा जो है वो 25 फीट से ज़्यादा लोएस का डिपोजिशन है। ग्रीन एरिया जो है ये पाँच से 25 और ये जो येलो एरिया है ये पाँच फीट से नीचे जो लोएस का डिपोजिशन है यूएसए में वो दिखाया गया है।
यूरोप में भी बहुत सारा जो लोएस है उसका डिपोजिशन पाया जाता है और ये कई सारे एरिया जो है यहाँ पर भी आप जो है इन रंगों में देख पा रहे हैं। और चाइना में भी जो है लोएस, चाइना की तो जो लोएस है वो लगभग दो लाख पैंतालीस हज़ार साल पुरानी जो है लोएस पाई गई है और काफ़ी सारा जो है वो present is the key to the past जो जेम्स हटन ने कॉन्सेप्ट दिया था उसको फॉलो करते हुए कुछ अध्ययनों में जो है यहाँ पर काफ़ी सफलता मिली है कि दो लाख पैंतालीस हज़ार साल पहले यानी प्लिस्टोसिन एज में जब हवा काफ़ी डोमिनेट रोल प्ले कर रही थी तो उस समय पर भी जो है cold desert maximum area convert हो गया था, तो काफ़ी लोएस जो है वो डिपॉजिट हुई थी इस एरिया में चाइना के। और अब इसके अलावा देखिए यदि बात करें तो कुछ वेदरिंग की वजह से भी लैंडफॉर्म्स जो हैं वो एओलियन एरिया में डेवलप होती हैं। और इन लैंडफॉर्म्स में पहले देखिए यदि मैं बात करूं सफोनी की अगर बात करी जाए तो ये केवरन्स वेदरिंग होती है, यानी जो वेदरिंग हो रही है केमिकल वेदरिंग की वजह से, और जनरली इसमें सिलिका का रिमूवल होता है और साल्ट वेदरिंग इसमें डोमिनेट करती है। तो साल्ट की वजह से जो है छोटी छोटी सी जो केव्ज हैं वो चट्टानों में विकसित हो जाती हैं और ऐसी चट्टानों में विकसित होने वाली केव्ज को हम अफोनी के नाम से जो है इनको पुकारा जाता है। और साल्ट का जो है इसमें डोमिनेंट रोल होता है, ये क्वार्ट्स के सॉल्यूशन में काफ़ी मददगार हो जाता है और केव्ज डेवलप हो जाती हैं। इसके अलावा डेजर्ट वार्निश की बात करी जाए तो जो सोडियम, जो आयरन ऑक्साइड है या मैग्नीशियम ऑक्साइड है, यानी ऑक्सीडेशन होता है थोड़ा सा, यदि उस डेजर्ट के एरिया में जो मॉइस्चर है वो पाया जाता है तो उस मॉइस्चर की वजह से ऑक्सीडेशन हो जाता है और आयरन और मैग्नीशियम रिच जो रॉक्स होती हैं वहाँ पर आयरन ऑक्साइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड डेवलप होता है। और जो पेबल्स हैं, बोल्डर्स हैं, चट्टान रॉक्स हैं उस एरिया में जो पाई जाती हैं उनके ऊपर जो है एक लाल या फिर थोड़ी हल्की सी काले रंग की परत जो है इस ऑक्साइड की वजह से डेवलप हो जाती है, इस प्रिसिपिटेशन की वजह से, और एक पेटिना डेवलप होता है, एक पूरी लेयर डेवलप हो जाती है उन पत्थरों के ऊपर, और ऐसी लेयर वाले पत्थरों को हम डेजर्ट वार्निश के नाम से जानते हैं। देखिए ये अफोनी का एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं, ये उन पत्थरों पे वेदरिंग की वजह से, सॉल्ट वेदरिंग जो है उस वेदरिंग की वजह से ये कुछ केव्स टाइप्स जो है वो एक लैंडफॉर्म डेवलप होती है, अफोनी कहलाती है। और ये डेजर्ट वार्निश जो है अगर आप देखें ये आपको आयरन ऑक्साइड का दिखाई देता है और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड का प्रेसिपिटेशन है और ये पेटिना एक पूरी की पूरी जो लेयर डेवलप हो रखी है। और यहाँ पर भी आप जो है इसको बड़े ध्यान से अगर आप देखें तो डेजर्ट वार्निश, ये जो पत्थर पड़े हुए हैं इन पत्थर के ऊपर आयरन ऑक्साइड है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है, इनकी एक पूरी की पूरी लेयर जो है वो जमा हो जाती है। तो ऐसी अवस्था में इनको हम डेजर्ट वार्निश का नाम देते हैं।
फिर ड्यूरी क्रस्ट यानी उस रेत के एरिया में, उस मरुस्थल में पाई जाने वाली जो मिट्टी है, उस मिट्टी को, उस परत को हम क्रस्ट का नाम जो है वो देते हैं। और बहुत सारे जो मिनरल्स हैं वो प्रिसिपिटेट होते रहते हैं, परकोलेट करते रहते हैं और उनके परकोलेशन के परिणाम स्वरूप और इवेपोरेशन होता है, क्योंकि डेजर्टिक एरिया में इवेपोरेशन बहुत अधिक होता है और जब वो इवेपोरेट होता है तो इस इवेपोरेशन के कारण जो मिनरल्स हैं, जो उस चट्टानों के में, उस मिट्टी में, उस रेत में जो खनिज पाए जाते थे वो खनिज जो है वो रह जाते हैं और वो पानी उड़ जाता है। और जिस भी खनिज का डोमिनेंस उस मिट्टी में पाया जाता है, उस सैंड में पाया जाता है, उसी के आधार पर इस क्रस्ट को नाम दिया गया है। जैसे काल क्रेस्ट की यदि बात करें तो कैल्शियम कार्बोनेट का रिच यदि पाया जाता है, यानी पानी है, लाइमस्टोन का एरिया था, लाइमस्टोन डिजोल्व हो गया, लाइमस्टोन डिजोल्व होने के बाद वो जो पानी था वो इवेपोरेट हो गया और इवेपोरेशन के बाद उस एरिया में जो कैल्शियम कार्बोनेट उसमें डिजोल्व था वो कैल्शियम कार्बोनेट वहाँ प्रेसिपिटेट हो गया और उस मिट्टी में कैल्शियम कार्बोनेट की प्रधानता पाई जाती है। तो ऐसी क्रस्ट को हम ड्यूरी क्रस्ट का नाम देते हैं। सिल क्रस्ट यानी सिलिका का डोमिनेंस यदि पाया जाए, जिप क्रस्ट यानी जिप्सम का डोमिनेंट पाया जाए, साल क्रेस्ट यानी कि उसमें सोडियम क्लोराइड का जो है वो डोमिनेंस, जिसको कलर भी जो है हम अपने एरिया में पुकारते हैं। जिन एरिया में वाटर लॉगिंग ज़्यादा होती है और वाटर लॉगिंग में जो पानी है जब वो इवेपोरेट हो जाता है तो एक सफ़ेद सफ़ेद सी परत जो है वहाँ पर डेवलप हो जाती है। इसी को हम साल क्रेस्ट के नाम से जानते हैं। और ये ड्यूरी क्रेस्ट देखिए, यदि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं तो ये कई सारी जो ड्यूरी क्रेस्ट है उनकी डेवलपमेंट यहाँ पर एक जो खुदाई करी गई है उसकी वजह से एक हॉरिजॉन्टल जो इसका होराइजन्स हैं उन होराइजन्स में आप ये कई सारे ड्यूरी क्रस्ट देख पा रहे हैं। इसके अलावा डेजर्टिक एरिया में बरसात भी होती है और बरसात के परिणाम स्वरूप भी कुछ स्थलाकृतियाँ विकसित हो जाती हैं। जैसे पहाड़ी एरिया है, पहाड़ी एरिया में सारा साल तो तापमान जो है ऊंचा था, वेदर्ड रॉक थी, वेदर्ड रॉक वेदरिंग के कारण काफ़ी सारा रेगोलिथ उस एरिया में डेवलप हो गया और अचानक से थोड़ी बारिश हो गई तो वो सारा मटेरियल जो है वो उस बारिश के पानी के साथ घुल के उस चट्टानों से नीचे आता है, पहाड़ों से, और पहाड़ों से नीचे आने के बाद वो मटेरियल जो है उस फुट हिल के एरिया में डिपॉजिट हो जाता है और एक फैन की आकृति जो है वो निर्मित होती है। और इसी फैन को हम अलुवियल एरिया में, रनिंग वाटर के एरिया में अलुवियल फैन कहते हैं और एओलियन एनवायरनमेंट में इसको बहादा के नाम से जाना जाता है। और इसके अलावा जो है इस पहाड़ी एरिया से ये बहता हुआ पानी जो है वो बीच के डिप्रेशन में क्रिएट हो जाता है, डिप्रेशन में इकट्ठा हो जाता है और डिप्रेशन में इकट्ठा होने के बाद बाद में इवेपोरेशन की वजह से ये एरिया में जो है वो साल्ट की एक क्रस्ट भी जो है वो डेवलप हो जाती है। और ऐसी जो ये झीलों का निर्माण होता है इंटरमाउंटेन एरिया में, इन झीलों को हम पलाया के नाम से जो है वो पुकारते हैं और ये उस पलाया का एग्जाम्पल है। राजस्थान के एरिया में सांभर लेक है, डिडवाना लेक है, ये भी जो है वो पलाया के ही कुछ उदाहरण जो है वो पाए जाते हैं।
तो ये सारा का सारा जो डिस्कशन है हमारा वो एओलियन एनवायरनमेंट यानी landforms developed by wind activity के ऊपर फोकस है और उम्मीद है कि आप लोगों को इससे काफ़ी मदद मिल रही होगी। कमेंट सेक्शन में आप जो है वो निसंकोच होकर सवाल हमारे से पूछ सकते हैं, जो चीज़ आपको समझ में ना आए। हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब यदि आपने चैनल किया हुआ है तो दोबारा वो बटन आप ना दबाएं, लेकिन जो नए साथी जुड़ते हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है प्लीज़ वो इस सब्सक्राइब का जो बटन है उसको ज़रूर दबा दें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।